जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल prediction raja में। दोस्तों यहां पे हम बात करने वाले हैं England women versus Australia women के बीच में खेला जाएगा तीसरा ओडीआई का मुकाबला। उसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी Fantasy टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो महज एक अपना डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा, आपको चले जाना है इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में। वहां पे जाने के बाद आपको सबसे टॉप कमेंट में देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी भाई को टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर लेने हैं। टेलीग्राम पे आपको तकरीबन 100 के और यूट्यूब चैनल पे आपको तकरीबन 1,11,000 सब्सक्राइबर के आसपास देखने को मिल जाएंगे। बात करूं अगर इस वीडियो में हम किस चीज़ों को लेकर डिस्कस करेंगे तो भाई साहब 12 मिनट की वीडियो होंगी और 13 टॉपिक को हम टच करने वाले हैं। Winning percentage, pitch report, weather report, average score, toss roll, team news, possible playing 11, team analysis, GL mini GL के लिए सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन रहेगा। स्टार्टिंग और डेथ ओवर कौन डालेगा, फिर 3 मार्क की बैट्समैन, 3 मार्क की बॉलर, फिर हम देखेंगे लास्ट मैच दोनों टीम कैसे खेल के आ रही है। फिर हम बात करेंगे Fantasy टीम Dream11 का और बाकी सारे आपका। Then after हम देखेंगे 5 कैप्टन वीसी के नाम जो आपको मिनी जीएल जीएल में रोटेट करनी है। अगर हम बात करें विनिंग परसेंटेज को लेकर तो मुकाबला यहाँ पे बहुत ही आ, कहते हैं ना कि कांटे भरी होंगी। इंग्लैंड वुमेन 40% चांस है जीतेंगी, ऑस्ट्रेलिया वुमेन 60% चांस है कि जीतेंगी। वेन्यू को लेकर बात कर लेंगे तो टॉन्टन काउंटी ग्राउंड में मुकाबला होगा। अगर इस पिच को लेकर बात कर लेंगे, बैटिंग पैराडाइज विकेट माना जा रहा है, लेकिन यहाँ पे स्पिनर्स गेम में अच्छे खासे होंगे। तो ऑस्ट्रेलिया की जो तिकड़ी है कौन कौन, जॉर्जिया वरेहम, एलाना किंग और गार्डनर। उसके बाद बड़ी नाम जेस डनिसन, पता नहीं उनका यूटिलाइज लास्ट के कुछ टाइम से सही से नहीं कर पा रही है एलिसारी। अगर जेस डनिसन का यूज सही से कर ले तो फिर भाई आप ये समझो कि उनके पास जो 4 ऐसे गेंदबाज हैं जो इंग्लैंड के लिए दिक्कतें खड़ी कर सकती है। अगर हम बात करेंगे वेदर रिपोर्ट को लेकर तो यहाँ पे स्कैटर्ड क्लाउड होगा, बेस्ट सुइटेड फॉर स्पिनर्स के लिए ये पिच मददगार होती है। लास्ट के 5 ओडीआई मैच में बात करूं तो एवरेज टोटल स्कोर है 205 का, एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है 220 का। न्यूज को लेकर बात कर लूं तो बस एक ही बड़ा न्यूज है, वो ये कि कैटे क्रॉस पिछले मैच में इंजर्ड हुई थी, तो क्या वो फिट है इस मैच के लिए, वो टॉस के टाइम ही मालूम चल पाएगा। अगर हम बात करेंगे possible playing 11 England women को लेकर तो आपको दिख जाएंगे Dunkley, Beaumont, Knight, Sciver, Capsey, Danielle White, Amy Jones, Ecclestone, Sarah Glenn और कैटे क्रॉस, साथ में आपको दिख जाएंगी एल बेल। ध्यान रखिएगा ये हमारा बैटिंग ऑर्डर है, लेकिन इसमें एक बदलाव हो सकता है, वो बदलाव कौन सी है, यहाँ पे आपको दिख जाएंगी हैदर नाइट कभी भी नंबर 4 पे खेलते हुए और एल एस कैप्सी कभी भी नंबर 1 पे खेलते हुए।
अब दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वुमेन को लेकर बात कर लेंगे possible playing eleven with batting order तो आपके सामने है Healy, Litchfield, Ellyse Perry, Beth Mooney, McGrath, Ashleigh Gardner, Sutherland, Wareham, Jess Jonassen, Alana King और आपको दिख जाएंगे मेगन शुट। अब यहाँ पे आइए टीम एनालिसिस को लेकर बात कर लेते हैं। और अगर बात करें ओपनिंग को लेकर, दोनों टीम का ओपनिंग एवरेज ही मुझे दिख रहा है। हाँ ध्यान रखिएगा दोनों टीम के पास दो बड़ी प्लेयर हैं, कौन कौन, इधर से एलिसा हेली, उधर से Tammy Beaumont. Alyssa Healy player बहुत ही बड़ी है, रिसेंट फॉर्म उनका अच्छा नहीं है। अगर हम बात करेंगे मिडिल ऑर्डर को लेकर ऑस्ट्रेलिया की टीम वहां पे काफी बैलेंस है, जहां पे एलिसा पेरी, तैला एमसीग्राथ, बेथ मूनी दिखेंगी। अगर हम बात करेंगे इंग्लैंड वुमेन को लेकर तो उनकी तरफ से आपको दिख जाएंगी नाइट, फिर आपको दिख जाएंगी नीचे से कौन, नटाली सीवियर, फिर आपको दिख जाएंगी डेनियल वाइट, फिर आपको दिख जाएंगी एलिस कैप्सी। बैटिंग डेप्थ को लेकर बात कर लेंगे, दोनों टीम के पास अच्छा है, ऑस्ट्रेलिया के पास वेरी स्ट्रॉन्ग है क्योंकि इनकी जो गेंदबाज है एलाना किंग वो भी अच्छी बल्लेबाजी कर लेती है, यहाँ तक कि सुट भी थोड़ा बहुत बल्लेबाजी कर लेती है। अगर हम बात करेंगे सामने वाले इंग्लैंड वुमेन को लेकर तो वहां भी सारा ग्लेन, यहाँ तक कि कैटे क्रॉस भी थोड़ा बहुत बल्लेबाजी कर लेती है। पेस बॉलिंग को लेकर बात कर लेंगे, ऑस्ट्रेलिया वुमेन यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है, जिनके पास है एक बरीना मेगन शुट, फिर आपको दिख जाएंगी सदरलैंड, थोड़े बहुत पैरी को आप नाम दे सकते हो लेकिन उनकी गेंदबाजी करने के चांसेस बहुत ही कम है। फिर आपको दिख जाएंगी तहला एमसीग्राथ। अगर हम बात करेंगे इंग्लैंड वुमेन को लेकर तो वहां पे आपको दिखेंगी कैटे क्रॉस, एलबेल, नटाली सीवियर। अगर हम बात करें स्पिन बॉलिंग को लेकर तो दोनों टीम काफी स्ट्रॉन्ग है, इनके पास तो मैंने चार गेंदबाज बोली दिए। इंग्लैंड के पास अगर बात करें एक्लिस्टन, फिर आपको दिख जाएंगी सारा ग्लेन, उसके बाद अगर जरूरत पड़ी तो एलिस कैप्सी भी दिख जाएंगी, तो वो भी टीम किसी से कम नहीं है। स्टार्टिंग ओवर्स को लेकर बात कर लेंगे, ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से आपको दिखेंगी गार्डनर, मेगन शुट और इंग्लैंड वुमेन की तरफ से आपको दिख जाएंगी एलवेल, के क्रॉस। डेथ ओवर्स को लेकर बात कर लेंगे, गार्डनर, जोनेसन, सुट आपको दिख जाएंगे ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से, इंग्लैंड वुमेन की तरफ से एलवेल, एक्लिस्टन और नटाली सीवियर। अगर हम बात करें थ्री मार्की बैट्समैन को लेकर, बैट्स वुमेन कर दीजिएगा वहां पे Beth Mooney, Tammy Beaumont, Natalie Sciver. Three marquee bowler को लेकर बात कर लेंगे, सोफी एक्लिस्टन, जेस जनिसन और एस्ले गार्डनर। अगर दोस्तों हम बात करें England women versus Australia women last match को लेके, तो लास्ट मुकाबला कहते हैं कि लक ऑस्ट्रेलिया वुमेन के पक्ष में थी, जीता हुआ लास्ट में मैच हार गई इंग्लैंड वुमेन। एक, एक वक्त हारा हुआ मैच को पलट दी थी नटाली सीवियर, लेकिन फिर लास्ट में जीतते हुए हार गई। पहले बल्लेबाजी करते हुए ऑस्ट्रेलिया वुमेन बोर्ड पर लगाई थी दो सौ बिरासी रन, हेली तेरह, पी लीचफील्ड चार, एलिसा पेरी इक्यानवे, बेथ मूनी तैंतीस, तैलाम से ग्राथ पांच, गार्डनर तैंतीस, सदरलैंड पचास, वरेहम सैंतीस, जेस जनिसन पांच की थी। गेंदबाजी में कैटे क्रॉस दस ओवर इकतालीस रन जीरो विकेट, एलबेल नौ ओवर पचासी रन तीन विकेट, नटाली सीवियर दस ओवर चौवालीस रन जीरो विकेट, एक्लिस्टन दस ओवर चालीस रन तीन विकेट, सारा ग्लेन नौ में छप्पन रन एक विकेट, एलिस कैप्सी दो ओवर पंद्रह रन जीरो विकेट। बल्लेबाजी में बात कर लेंगे, इधर से इंग्लैंड वुमेन डंकली तेरह, बीमोंट शानदार बल्लेबाजी कर रही थी, साठ की थी, हैदर नेट बारह, नटाली सीवर एक सौ ग्यारह, एलिस कैप्सी दो, डेनियल वाइट आठ, एमी जॉन सैंतीस, एक्लिस्टन एक और यहाँ पे सारा ग्लेन की थी बाईस रन।
अब यहाँ पर अगर हम बात करेंगे गेंदबाजी में, गार्डनर दस ओवर चौवन रन तीन विकेट, मेगन शुट छह में इकतालीस, एलाना किंग दस ओवर चौवालीस रन तीन विकेट, एनाबेल सदरलैंड एक में तीन, तेहलाम सिगरात आठ में बयालीस, जॉर्जिया वरेहम दस में सैंतालीस रन एक विकेट और जेस जनिसन पांच ओवर तैंतालीस रन जीरो विकेट। सबसे बड़ी बात अड़तालीसवां पचासवां ओवर डालने आई थी जेस जनिसन। अब वहीं अगर मान लो कि दो तीन विकेट ले लेती तो इस मैच में इनका सिलेक्शन बहुत हाई होता, विकेट नहीं ली तो इनका सिलेक्शन नीचे है। आप लोग को मैं यहाँ पे बस एक टास्क भी दूंगा कि फर्स्ट ओडीआई मैच को आप लोग एक बार जाके विजिट कर लीजिएगा कि आखिर उस मैच में क्या हुआ था जो इंग्लैंड दो विकेट से मैच जीत गई थी। अब आइए हम बात करते हैं अपनी फैंटेसी टीम को लेके। फटाफट हम जाएंगे Dream11 के ऊपर और वहां पे देखेंगे हमारा इस मैच के लिए कौन सी टीम रहने वाली है। Dream11 के ऊपर जाने के बाद जाएंगे माई टीम्स के ऊपर, फिर हम जाएंगे पेंसिल के ऊपर और हम जाएंगे यस क्लियर के ऊपर। विकेट के पीछे बात करूं तो बेथ मूनी हम लेकर जाएंगे, लेकिन लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक प्लेयर का नाम जिसका नाम है एलिसा हेली। अगर आप किसी के ऊपर इस मैच में रिस्क ले सकते हो, नाम है एलिसा हेली। दिन अच्छा रहा तो पचास बल्ले से देंगी, तीस से पैंतीस पॉइंट ये आपको विकेट कीपिंग से देंगी। दिन बुरा चलेगा तो आपको विकेट कीपिंग से कुछ भी पॉइंट अभी रिसेंटली के देखे होंगे दो मैच में कुछ भी नहीं दिए, यहाँ भी आपको कुछ भी नहीं देंगी। मिनी जीएल जीएल में एमी जोन्स ट्राई कर सकते हो, वो भी तब जब इंग्लैंड वुमेन की पहले बल्लेबाजी आए। अगर हम बात करेंगे बैटिंग से तो हम लेकर जाएंगे तेलियाम सिगरात को, उसके अलावा टेमी ब्यूमोंट को। तीसरा प्लेयर मैं अभी के लिए लेकर जा रहा हूं हैदर नाइट को, लेकिन हो सकता है मैं इस मैच में पी लीच फील्ड को बैक करूं। नीचे से मुझे कोई अच्छा ऑप्शन दिख नहीं रहा है, डैनियल वाइट नीचे खेलती हैं और डंकली का बल्लेबाजी में मुझे वो लाई दिख नहीं रहा है इनका। अगर बात करें ऑलराउंडर में नटाली सीवियर को लेकर जाएंगे, गार्डनर को लेकर जाएंगे, फिर आप लोग यहाँ पे जो है ट्राई कर सकते हो एलिसा पेडी को, लेकिन इनकी गेंदबाजी करने के चांसेस बेहद ही कम है। अगर पिच में पेसर्स के लिए कुछ रहा तो ये गेंदबाजी तीन से लेकर पांच ओवर कर सकते हैं, आप चाहो तो लेकर जा सकते हो। मेरे टीम में अभी के लिए एलिसा पेडी का जगह नहीं है। मिनी जीएल जीएल में आप लोग ट्राई कीजिएगा एल एस कैप्से को, और एक प्लेयर जिसको आप लोग स्मॉल लीग में भी जगह दे सकते हो उसका नाम है अनाबेल सदरलैंड। काफी टैलेंटेड प्लेयर, डिसेंट फॉर्म, लाजवाब गेंदबाजी हो बल्लेबाजी हो, दिन अचारा डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट आपको निकाल के दे सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत टैलेंटेड प्लेयर हैं। अभी बात करूं बॉलिंग से तो एक्लिस्टन को मैं लेके जाऊंगा, जेस जनिसन को मैं स्टिल बैक करूंगा, उसके अलावा मैं जाऊंगा यहाँ पे जॉर्जिया वरेहम के साथ, एलाना किंग के साथ, दस प्लेयर होके। अब ग्यारहवां प्लेयर मैं या तो जाऊंगा एलिसा पेरी के साथ, जो कि मेरे पास ऑप्शन है लेने का, या तो मैं जाऊंगा एलिसा हेली के साथ, या फिर मेगन शूट के साथ, या फिर दोस्तों वही नाम जो लगातार दो मैच में अच्छा कर रही है, कौन सा, एलबेल का नाम। अब जैसे कि पिच स्पिन के मददगार होंगी और टॉस के बाद अगर ये न्यूज मेरे को फाइनल मिल गया कि pitch spin to win formula work करेंगी, तो मैं सारा ग्लेन को भी यहाँ के लिए से लेके जा सकता हूँ। अभी के लिए मैंने सारा ग्लेन को लिया हुआ है। बात करूँ फाइनल टीम रिव्यू को लेकर जो कि आपके सामने है, Beth Mooney, Heather Knight, Tahlia McGrath, Tammy Beaumont, allrounder में Natalie Sciver, Ashleigh Gardner, bowling से जनसन, सारा ग्लेन, एक्लिस्टन, जॉर्जिया वरेहम और एलाना किंग।
बात करूं Dream11 के अलावा जो भी Fantasy ऐप होंगे या फिर Dream11 पे ही दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे आप एक बल्लेबाज के साथ जा सकते हो। यहाँ आप क्या कीजिएगा, अगर आपको करना हो बदलाव तो टैमी ब्यूमोंट और हैदर नाइट की जगह आप ट्राई कर लीजिएगा एलिसा पेरी को, और हैदर नाइट की जगह आप एलिसा हेली या फिर अनाबेल अनाबेल सदरलैंड को ट्राई कर लीजिएगा। एक गेंदबाज जिसको सभी इस मैच में इग्नोर करें, जिसका नाम है मेगन शुट, दिन अच्छा रहा, वो क्वालिटी वाली प्लेयर है, कभी भी आपको गुच्छे में विकेट लेके दे सकती हैं। कैप्टन वीसी को लेकर बात कर लूं तो मैंने अभी यहाँ पे आपको पांच कैप्टन वीसी के ऑप्शन दे रखे हैं। इन पांच में से आप किसी भी दो को कैप्टन वीसी देके जा सकते हो, Ashleigh Gardner, Natalie Sciver, Ecclestone, Georgia Wareham, Jess Jonassen. अगर बात करूं भाई साहब कुबेरा को लेकर, कुबेरा का डुएट क्विंटो पिक्स मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा और एक्सचेंज 22 का बाइसल मल्टीबैगर पिक्स आप तो खुद से भी ले सकते हो, बट फिर भी मैं आपको टेलीग्राम पे देने का पूरा कोशिश करूंगा। अभी के लिए जिसको मैंने अपनी टीम का कैप्टनसी का भार सौंपा है उसका नाम है एशले गार्डनर। इसको मैंने अपनी टीम का कैप्टनसी दिया हुआ है, वीसी मैंने दिया नटाली सीवियर को। आप चाहो तो अपोजिट भी कर सकते हो। दो नाम ध्यान रखिएगा जो आपके लिए मिनी जीएल जीएल जितवा सकते हैं। कैप्टनसी वीसी आप उनको अगर देके जाते हो, अगर ये pitch complete spin to win formula का काम करती है तो वो है जेस जनिसन, एक्लिस्टन। ये प्लेयर आपको मिनी जीएल जीएल जितवा देंगे क्योंकि दोनों के पास काबिलियत है अपने दिन सवा सौ डेढ़ सौ पॉइंट देने का। अब दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो तक के लिए बाय, एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और GL mini GL women match में जरूर ट्राई कीजिए।